कि नमस्कार आपको देश की बाहरी की क्या इस्थिती है लॉकडाउन को लेकर हम उसकी तस्वीर दिखाने जा रहे हैं कि ओमान की तस्वीरें कि जिसमें ओमान के नेजवा सहर से महारे चार्स चार्सों किलोमेटर की दूरी पर कि इस्थिती ये कंपनी है जो बिल्कुल ही रेगिस्तान के बीचों बीच है डिजर्ट मरुभूमी अरिया है यहां किसी भी परकार के कोई पेड़ पाओ देने इस सिर्फ बालू ही बालू है और इस बिच लगाया गया यह बड़ा सा क्यम्प जो महजदो से तीन वर्ग किलो कंपनी है वो BP रथात प्रितिटिसISA पेड्रोलियम कंपनी काम कर ले कर रही है जो इंगलेंड की है और यह मुख और दूसरा प्रो कंपनी इस में नहीत है और तिस्रा कंपनी का प्लांट 3CC है जिसकी हम तस्वीरे डिखा रहे हैं जो दस्वीर भेजने वाले द्रभंगा इमरान खान पठान पठान कोई दूसरा काम नहीं है तो हम आपको बताना चाहेंगे कि इस कंपनी की कि आगे की बाद हम बताना चाहेंगे कि कमपनी दवारा बनाया गया स्टाफ केम्प की तस्वीरे जिसमें लॉकडाउन की हालत नजर आ रहे हैं और यहां मुखतह भारत और पाकिस्तान के स्टाफ तो हैं लेकिन यहां सब के सब बैठे हुए हैं और बेकार बैठे हैं हम आप हम आपको बताना चाहेंगे कि इसमें लिबनान की 3CC कमपनी है और यहां 18,000 लोग हैं जिन में से 17,000 लोग स्टाफ के रूप में हैं जिसमें 17,000 लोगों में जिसमें मुकरूप से लिबनानी मिस्री अत्थात मिस्र देश के मिस्र की राजधानी काहिरा मिस्र देश के लोग सिरिलंका के लोग भारत के लोग और फिलिस्तिन के लोग और इराकी और लोकल आउमान के लोग भी हैं इस company में मौजुद और यहां कौस्टरक्शन का काम चल रहा था जो अभी बदपड़ा हुआ है यह mechanical gas plant का का चल रहा था और यह गास बंड रहा था और जिसका اvent काम चल रहा था जो अभी बंद ओ गया है lockdown को लेकर विंत्व महामारी korona को लेकर lockdown होने के बाद सभी कंपनियां बंद कर दी गई हैं कंपनी की प्लांट बंद है जो तस्वीर आप देख रहे हैं इस प्रोजेक्ट का नाम खजीर है इस खजीर प्रोजेक्ट पर यहां काम चल रहा था जो अब बंद है और कंट्रेक्टर बीपी अर्था बिरिटिस पेट्रोलियम इसका मुख में दरवंगा के वक्ति काम कर ले था और उन्होंने यह तस्वीर बेज़े हैं जिसमें कि इनके दवारा बताया जा रहा है कि बिहार उत्तरपर्देश महारास्ट के लोग यहां हैं और बिहार के मुख्यता दोजिले सिवान एवं गोपाल गंज के बहुत सारे लोग यहां मौजुद हैं और अपने अपने कमरों में सिम्टे हुए हैं उत्तरपूर के उत्तरपर्देश के उत्तरपर्देश के गोरखपूर देवरिया एवंग बलिया के लोग मुख्रुप से उत्तरपर्देश के यह तिन जिलों से लोग आते हैं जो अधित्तर हैं और बिहार के इके दुक्ये लोग नवादा और जमोई के लोग भी मौजूद हैं यहां के लोगों का किसी भी परकार से आने-जाने का अर्थात इस नजर आ रही है चाहों इसाथ से ये जो कैम्प बनी हुई है इस से बाहर जाना यह कुछ मना ही है पुर्णतः पावंदी किसी का भी बाहर जाना या बाहर से अंदर आना यह अभी लॉक डाउन में संभाणी को देखते हुए सभी लोगों को बिल्कुल बाहरी व्यक्ति और नहीं आ सकते हैं और उन बाहरी व्यक्तियों पर भी पूर्ण पावंदी है कोई भी बाहरी व्यक्ति के अंदर नहीं आ सकता है और यहां का मेश अर्थात भोजनालाई का भोजनालाई का भंडारा भी बहुत बड़ा है और यह भरा पड़ा है खाने रहने की कोई दिक्कत नह मुझूद है काफी लंबे चोड़े भुभाग या फिर कहें रेगिस्तान में फैला है यह कंपनी का कौटर का जो छेत्र है यह काफी दूर तक फैला हुआ है और इन कौटरों को यहां के अस्थानिया भासा में खेमा कहते हैं प्रोजेक्ट मेटरियल रखे पड़े हैं और कामबंध है कमपने का आदेश है कि खाओ और पड़े रहो कुछ करना नहीं है सिर्फ खाओ और पड़े रहो यह तस्वीर आपके सामने में है और इधर उधर घूमना भी मना है घूम नहीं सकते कोई भी लोग यहां इधर उधर भटकते नजर नहीं आ सकते और मानके चलिए कि संध्या होते ही रात्री होते ही जेल के तरह अपने अपने कमरों में चले जाएं और किसी तरह से इधर उधर नहीं जा सकते और हम बताना चाहेंगे कि सफाई कर्मी और रसोया डॉक्टर्स आदिस सभी केंप में मौजूद हैं और सभी लोग अपने अपने कार्ज को कर रहे हैं इक के दुक्य गाड़ी भी नजर आ जाएंगा आपको इस तस्विर में चलता हुआ जो सफाई कर्मी की गाड़ी है ज केवाल आप कमरे से बाहर निकले खाना खाए और फिर मेज में भी जाएं तो बहुत लोगडाउन का हिसाब किताब पालन दूरी सोचल डिस्टेंसिंग है यह सिर्फ हमारे देश में नहीं पूरे विसो में लगी हुए है और यह उमान की तस्विरे दिखा रहे हैं जहां सो रात में जहां पहले लोग थिएटर का मजा लेते थे अब नहीं ले पा रहे हैं यहां इस केमपस में बड़ा सा थिएटर भी है आई यहां सिनेमा ओले लेकिन टिकिट नहीं लगता बड़ा सा थिएटर है जहां लोगों का इंटर्टेंड किया जाता है और खास करके रात् पूरी तरह से बंध है जिमें भी लोगों का प्रुवेस निशेद हैं और हम आपको बताना चाहेंगे कि कि तो अमन की तस्वीर आपको सामने में आ रही हैं जो हम आपको दिखा रहे हैं यहां मुकता जो समय कट रहा है लगभग किसी तरह से लोग समय काट रहे हैं और घर जाने को तरस रहें लेकिन घर ना जाना ही अच्छा है अपके ट्राविलिंग में यात्रा के दौरान के ही किसी परकार की आपको संक्रमन न हो जाए इसलिए आप वहीं रहें और मैं ये जो दरभंगा के जो खान साथ हम उनसे भी कहना चाहेंगे इमरान खान जी कि आप भी संक्रमन और महामारी रुका नहीं है जहां लोग घरों में सिम्टे हुए हैं या फिर कहिए कि सामने में लोग सिम्टे हुए हैं कुछ बाहर इदर उदर रहे हैं इस केंपस में जो भूंते-फिरते हैं जो दिन का समय है तो खाने-पीने के बाद लोग घूम फिर भी लेते हैं जो कुछ तष्विरे इदर उदर से नजर आ जाते हैं और लोग पड़े-पड़े ठक जा साथ पांचों वक्त की नमाज पढ़ा करते थे जो आज पूर्ण तहबंध है और मस्जिद भी बिलकुल दिरान है या फिर कहें सन्नाटा है सिर्फ आजान होती है लोग अपने अपने कमरों में ही नमाज पढ़ते हैं और यह साथ से आठ हजार लोगों के होने के और भी लगा हुआ है सहर से दूर रहने के कारण इस कंपनी में इस केंप में सारी सुविधाएं परदान की गई है टावर से लेकर अन्य सभी सुविधाएं यहां दी गई है पर लोगडाउन में बाहर जाने की इजाजत नहीं है सारी सुविधाएं है और स्रीफ और और यहां पूरवी देसों के अधिकतर मजदूर रहते हैं और अपने आप में यह एक दुनिया वसाती है यह अलग दुनिया वसी हुई है अपने आप में और बिल्कुल ही अनुठा पर्थित होता है यहां के लोगों के लेकिन वहां जो लोग हैं वह अपने परिवार से दूर हैं और उनको काफी अच्छा नहीं लगता है और वो लोग अपने घरवालों को याद करकर रोते हैं तो हम कहना चाहेंगे कि आप रोए नहीं बिल्कुल आप नॉर्मल रहें बहुत जल्द हालात हमारे देश के हमारे ह जैसा कि आप ने वहताया तो आप कम से कम लोगों के संपर्ग में आया और जो अपने देश के लोग हैं उनसे भी थोड़ा सा दूरी बनारे कि आप जब भी कहीं जाएं कहीं भी जाएं तो जाने से पहले और जाने के बाद हात पैर मुझे नहीं ही जाएं यह हमारा विछ हमारा विज्द हे से राइ है कि हुआ नहीं जायं आप लोग क्य'M में बने रहे